haryana विधानसभा का बजट सत्र खत्म होने के बाद शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर ने खास बातचीत की है हमारे संवाददाता जितेंद्र चौधरी से।
और इस दौरान क्या कुछ उन्होंने कहा और कैसे विपक्ष के सवालों का भी जवाब दिया, दिखाते हैं आपको।
विधानसभा का बजट सत्र खत्म हो चुका है। हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद हैं कैबिनेट मंत्री कंवरपाल गुर्जर। उनसे जानते हैं किस तरीके का ये सत्र रहा, बजट पर चर्चा रही और किस तरीके से इसको आप देखते हैं।
सीएम साहब का डिनर करना है। देखिए, बहुत ही काबिल तारीफ रहा, जितनी प्रशंसा की जाए उतनी कम है। सबसे पहले तो जो मुख्यमंत्री जी का पहला प्रयास था कि बजट से पहले जो चर्चा कराई गई वो बहुत अच्छी चर्चा थी और उसके परिणाम बिल्कुल मतलब जब बजट पेश किया उसमें स्पष्ट नजर आए कि जिस प्रकार से माननीय मुख्यमंत्री जी ने जो भी हमारे विधायकों ने सुझाव दिए थे उन पे जिस प्रकार से उन्हें गौर किया और उनको शामिल किया उसमें, और जिस प्रकार से ये चर्चा रही, मैं समझता हूँ कि बहुत बड़ी सफलता है कि किसी को नेम नहीं करना पड़ा, किसी को बाहर नहीं जाना पड़ा। और मेरे ख्याल का अगर वॉकआउट भी लगाओ तो मेरा ख्याल के शायद एक वॉकआउट होया, वॉकआउट भी नहीं किसी ने किया, तो बहुत अच्छी चर्चा रही।
अब बात की जाए अगर शिक्षा को लेकर के, उसके बजट को लेकर के आप संतुष्ट हैं जो बजट आया है सामने? और दूसरी बात इसी में और ऐड करूंगा कि जब आज बात की जा रही थी ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की, तो उसमें पूर्व शिक्षा मंत्री गीता भुक्कल ने कहा कि अब haryana जो है वो दसवें स्थान पर पहुंच गया है। एक और जहां स्थान ऊपर होने की बात की जा रही थी, दूसरी तरफ उसके नीचे गिरने की बात की जा रही थी शिक्षा को लेकर।
नहीं, देखिए, शिक्षा के मामले में कुछ ऐसे पॉइंट हैं जिनमें हमने आगे बढ़े हैं, कुछ ऐसे भी हैं जिसमें हम वाकई पीछे गए हैं। आने वाले टाइम में सुधार होगा। जो बजट की आप बात कर रहे हैं तो वो ये मानो कि जो हमने मांगा वही मिल गया। हमने पंद्रह ही परसेंट की बात की और पंद्रह ही परसेंट हमें मिल गया। तो अब ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम इसमें ज़्यादा से ज़्यादा सुधार करके अच्छे रिजल्ट लेके।
लेकिन मंत्री जी, सत्ता पक्ष विपक्ष पर, विपक्ष सत्ता पक्ष पर आरोप प्रत्यारोप करेगा तो आपको लगता है इस मुद्दे का हल हो सकता है?
तो सरकार बहुत गंभीर है।
एक डाटा जो है वो अभय चौटाला ने रखा जिसमें बताया गया कि पीजीआई के अंदर पिछहत्तर प्रतिशत तक जो छात्र हैं वो आज नशे की चपेट में आ रहे हैं।
नहीं, देखिए
रोहतक का एक डाटा उनकी तरफ से रखा गया।
देखिए जिस प्रकार का प्रयास सरकार ने शुरू किया, नशा कोई ऐसी चीज नहीं है, खासकर जो जिस प्रकार के नशे हैं, ये ऐसे नशे नहीं है कि आज आप कोई कर दोगे तो आजकल किसको खत्म कर देंगे। निश्चित तौर से टाइम लगेगा। जिस प्रकार से एक प्रयास शुरू कर दिया, मैं दावे के साथ कहता हूं कि निश्चित तौर से इस नशे का अंत कर देंगे। और जिस प्रकार से शराब के मामले में भी हमने कानून में संशोधन किया तो बहुत अच्छा प्रयास है वो, उसमें मैं उसकी तारीफ करता हूँ।
शुक्रिया बात करने के लिए। कैबिनेट मंत्री कंवरपाल गुर्जर हमारे साथ थे। सीधे तौर पर उनका कहना है कि सभी मुद्दे उठाए गए हैं। जहां तक शिक्षा के दसवें पायदान पर जाने की बात है तो उसमें कुछ सुधार की आवश्यकता है, इस बात को वो मानते हैं। चंडीगढ़ से कैमरामैन भरत के साथ जितेंद्र चौधरी, Khabrain Abhi Tak.